omshanti. आज एक अप्रैल के ईश्वर वरदान का स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि ज्ञान धन द्वारा प्रकृति के सब साधन प्राप्त करने वाले पदमा पदमपति भवा। जितने हम पवित्र बनते जाते हैं संकल्पों से, उतना जल्दी पांच तत्व हमारे निकट या हमें सहयोग करने के लिए हमारे पास आते हैं। यह राज है। और जितना हम अपवित्र बनते हैं संकल्पों से, वचन से, कर्म से, उतना वो सारी चीज़ें दूर होती जाती हैं। तो ज्ञान धन स्थूल धन की प्राप्ति स्वतः कराता है। जहाँ ज्ञान धन है वहाँ प्रकृति स्वतः दासी बन जाती है। ज्ञान धन का मतलब सिर्फ ये नहीं कि हमें ज्ञान के पॉइंट्स याद रहें, लेकिन हमारी सोच, बोल, कर्म, वृत्ति, दृष्टि, कृति, ये सब में परिवर्तन हो ज्ञान के द्वारा, उसको अप्लाई करके। ज्ञान धन से प्रकृति के सब साधन स्वतः प्राप्त हो जाते हैं, इसलिए ज्ञान धन सब धन का राजा है। तभी हम लक्ष्मी जी के सामने धन मांगते हैं, लेकिन वो धन वो वाला धन नहीं है, वो एक्चुअली ज्ञान धन है जिसको हमें परमात्मा से प्राप्ति होती है। और लक्ष्मी जी को भी अपने पिछले जन्म में परमपिता परमात्मा से वो प्राप्त हुई थी। जहाँ राजा है वहाँ सर्व पदार्थ स्वतः प्राप्त होते हैं। यह ज्ञान धन ही पदमा पदमपति बनाने वाला है। परमार्थ मतलब परमात्मा के अर्थ और व्यवहार को स्वतः सिद्ध करता है। यह ज्ञान धन ही पदमा पदमपति मल्टी मिलियन टाइम्स रिच बनाने वाला है। परमार्थ और व्यवहार को स्वतः सिद्ध करता है। ज्ञान धन में इतनी शक्ति है जो अनेक जन्मों के लिए राजाओं का राजा बना देती है। इस ज्ञान के द्वारा जो हमें परमात्मा से मिलता है brahmakumaris में, उसके द्वारा हमारी सोच, हमारे बोल, हमारे संस्कार, कर्म जो परिवर्तन होते हैं वो कई जन्मों तक हमारे साथ में चलते हैं, जिस कारण से हमें वो राजा बना देती है। इसके लिए इस जन्म में कलयुग के अंत और संगम युग में रहते हुए, हर चीज़ को सहन करते हुए, आगे बढ़ते हुए, विवेकशील बनते हुए, ज्ञान को अप्लाई करते हुए आगे बढ़ेंगे तो राजा बनी जाएंगे। omshanti.